हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं chawal ka soup. जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये और हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, हमारी स्किन्स के लिए, हमारे हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही फ़ायदा करता है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे और पीते रहेंगे तो आपको फ़र्क मिलता रहेगा। तो जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है मेघा और आप देख रहे हैं Sumero kitchen. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो के नीचे सब्सक्राइब पर क्लिक कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, उससे आपको ऐसे ही जानकारी वाली वीडियो और नई नई रेसिपीज़ मिलती रहेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं soup बनाना। यहाँ पर हमने एक बर्तन लिया है, आप पैन वगैरह या कढ़ाई वगैरह या भगोना भगोनी ले सकते हैं। उसमें हमें दो चम्मच इस तरह से देसी घी डालना है। देसी घी से इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और देसी घी फ़ायदा भी करता है, तो आपको ज़्यादा नहीं डालना है। और लो फ्लेम पर इसको थोड़ा सा गर्म कर लेना है, इस तरह से चला लेना है थोड़ा सा भगोने को, जिससे घी जो है वो बर्तन में लग जाए। और यहाँ पे हमने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस तरीके से और फ़ायदे भी करते हैं अदरक लहसुन। तो हमें जो लहसुन है वो ज़्यादा नहीं लेना है, वही चार पांच कलियाँ ले लेनी है और अदरक है एक इंच से भी थोड़ी सी कम। तो जब थोड़ा सा ये भुन जाए तो हम यहाँ पर ये एक मीडियम साइज़ का टमाटर ले लेंगे, छोटा-छोटा काट लिया है, इसको भी हम डाल लेंगे और इसको भी हम इसमें चला लेते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे हम जल्दी से टमाटर गल जाए उसके लिए थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और पानी में ये धीमे धीमे पकता रहेगा टमाटर, इसका जूस जो है वो निकलता रहेगा, तो इससे टमाटर जो है जल्दी से गल जाएंगे। इसके लिए हम यहाँ पे एक चम्मच नमक डाल देते हैं, जिससे टमाटर और जल्दी गलना स्टार्ट हो जाएंगे। नमक आप बाद में कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, जितना आप चाहें। ज़्यादा डालना चाहें ज़्यादा भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और कम करना चाहें तो थोड़ा सा पानी इसमें डाल दीजिए, कम भी हो सकता है। तो इस तरीके से इसको चला लेंगे और टमाटर देखिए एकदम प्यूरी टाइप के बन गए हैं। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर कप से नाप कर इस तरीके से पानी को डाल देना है। तो यहाँ पे अभी हमने स्टार्टिंग में ये दो कप पानी डाल दिया है। इसको हल्का सा हम गर्म कर लेंगे।
अब देखिए पानी बॉईल हो चुका है। अब इस स्टेज पर हम क्या करते हैं, उसी कप के नाप से यहाँ पे हमने चावल का आटा लिया है। तो चावल का आटा आप घर पे भी बना सकते हैं, चावल को पीस कर मिक्सी में। तो इस तरीके से एक कप चावल के आटे से आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में soup बना सकते हैं। धीमे धीमे इसको चलाते रहिए चावल को, जिससे इसमें लम्स ना पड़े। और आप देख सकते हैं धीमे धीमे ये चावल पकता रहेगा इसी गरम गरम पानी में और ये गाढ़ा होना और फूलना फूलना स्टार्ट कर देगा। आप देख सकते हैं। तो हमें पानी की और ज़रूरत पड़ती रहेगी, बीच बीच में हम डालते रहें अपने अकॉर्डिंग। आप देख लें कि आपका soup कितना गाढ़ा है, कितना पतला है, उसके अकॉर्डिंग अगर आप पानी डालना चाहें तो बीच बीच में डाल सकते हैं। soup जो है पतला ही अच्छा लगता है। थोड़ी सी हमने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, आपका मन है अगर आपको चटपटा थोड़ा सा खाना हो। और इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी आप डाल सकते हैं और हरी मिर्च पीस कर भी आप डाल सकते हैं। तो हमने देखिए पानी और मिक्स कर दिया क्योंकि हमें लग रहा था कि यहाँ पे ये गाढ़ा है अभी। तो आप देख सकते हैं इसको आप थोड़ा थोड़ा बीच बीच में पानी डालते रहिए। थोड़ा सा नमक की भी कमी होती रहेगी क्योंकि हम बीच बीच में पानी डाल रहे हैं यहाँ पर। तो आप टेस्ट करते रहिएगा बीच बीच में, क्योंकि टेस्ट करने से पता हमें लग जाता है कि कितना नमक की कमी है और कितना हमें और नमक डालना है। और यहाँ पे हम बीच बीच में पानी भी ऐड करते जा रहे हैं क्योंकि जैसे जैसे चावल फूलेगा और गाढ़ा होता जाएगा, चावल हमेशा गाढ़ा होता है ठंडा होने के बाद तो और भी। यहाँ पे हमने देखी पुदीना जो है, सूखा पुदीना का पाउडर है, वो हमने यहाँ पे डाला है। हमने आपको अपनी वीडियो में बताया भी है आप पुदीना का पाउडर कैसे बना सकते हैं, वो हमें प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अगर जिस सीज़न में आपके यहाँ पुदीना नहीं आ रहा हो उस सीज़न में आप पुदीने का जो पाउडर है वो यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप हरा वाला ग्रीन जो लीव्स होती है पुदीना की वो भी डाल सकते हैं। तो देखिए कुछ ही देर में हमारी जो चावल है अच्छे से गल गए हैं और पानी हमने देखिए बाद में और ज़्यादा डाल दिया था पतला करने के लिए। और यहाँ पर हम नींबू डाल देते हैं जिससे हल्का सा खट्टापन आ जाए soup में, तो ये ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप देख सकते हैं अभी भी ये ठीक है, ना गाढ़ा है ना एकदम पतला है, इसकी जो है कंसिस्टेंसी इस तरह की है। ये देखिए, तो ये soup बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है अगर आप इसको बनाकर पीते रहते हैं। आपकी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, आपकी स्किन चमकदार बनती है, आपके जो हेयर है वो ग्रो ग्रो होने में उसको हेल्प मिलती है और शाइनिंग आती है हेयर में आपके, और डाइजेशन में भी बहुत ही ज़्यादा ये हेल्प करता है। तो ये फ्रेंड्स इसको बनाकर आप ज़रूर पीजिए, आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये soup और टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है और झटपट बन भी जाता है और इसमें बहुत ही कम चीज़ें पड़ती हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपने सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि ये सबको बेनिफिट दे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching my channel Sumero kitchen, bye bye.